किसान भाइयों नमस्कार, मैं हूं दशरथ धाकड़, आप देख रहे हैं D Farming YouTube चैनल। इस वीडियो में हम चने के मंडी भाव के बारे में बात करेंगे। अभी मंडियों में चने का भाव क्या चल रहा है और आने वाले समय में चने का भाव क्या देखने को मिल सकता है और चने में तेज़ी कब बन सकती है। पिछले एक से डेढ़ महीने से चने के भाव में लगातार स्थिरता देखने को मिली है और चने का भाव चार हज़ार से ऊपर में साढ़े चार हज़ार के आसपास चल रहा है। सरकारी खरीद यानी कि एमएसपी पर खरीदी जारी है, लेकिन फिर भी जो चने का बाज़ार है उसमें ज़्यादा तेज़ी देखने को नहीं मिल रही है। ऐसे में किसानों को काफ़ी ज़्यादा नुकसान हो रहा है। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि चने में तेज़ी कब तक बन सकती है और तेज़ी के पीछे क्या कारण रह सकते हैं। इस वीडियो में आखिर तक बने रहिए। पसंद आने पर लाइक कर दीजिए। यदि आप हमारे चैनल पर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, जिससे आगे भी आपको हमारी हर एक नई वीडियो की जानकारी मिलती रहे। देश की अधिकतर मंडियों में चने का भाव चार हज़ार से साढ़े चार हज़ार के आसपास चल रहा है और एमएसपी पर चने का भाव पाँच हज़ार से ऊपर है। ऐसे में एमएसपी का प्रभाव चने की मंडी भाव पर नहीं पड़ रहा है और चने के भाव में लगातार स्थिरता देखने को मिली है। किसान भाइयों, चने के भाव में गिरावट आने के कारणों की बात करें तो मंडियों में चने की आवक भरपूर है और चने की डिमांड कम है, मांग कम है, जिस कारण से चने की कीमतों को सपोर्ट नहीं मिलता नजर आ रहा है। पिछले साल चने का उत्पादन भी अच्छा निकला था, जिस कारण मंडी में चने की आवक भी एक समान देखने को मिल रही है। मार्केट में चना, बेसन और दालों की कीमतों में लगातार गिरावट का दौर जारी है। डिमांड कम है, सप्लायर्स ज़्यादा है, जिस कारण से भी चने के बाज़ार में भी इसका असर देखने को मिल रहा है और भावों में मंदी आ रही है। इसके अलावा एमएसपी पर चने की खरीदी जारी है, फिर भी चने के बाज़ार पर इसका असर देखने को नहीं मिल रहा है। ऐसे में सवाल ये आता है कि चने के भाव में तेज़ी कब बन सकती है। ओवरऑल अभी की स्थिति को देखते हुए तो अभी के भाव के अनुसार तो चने के भाव में अभी फ़िलहाल तेज़ी की कोई भी संभावना नहीं बन रही है, क्योंकि किसानों के पास अभी भी चने का भरपूर स्टॉक पड़ा है, सरकारी खरीद शुरू है। ऐसे में चने की जो डिमांड है वो अभी बढ़ने की कोई भी संभावना नज़र नहीं आ रही है, क्योंकि लगातार चने की आवक होती जा रही है और चने में अभी तक कोई भी तेज़ी या मंदी देखने को नहीं मिली है। लगातार चने के भाव में स्थिरता ही मिली है। ऐसे में किसानों के पास अभी भी चने का स्टॉक पड़ा है, क्योंकि किसान भाई कम भाव पर चने को बेचने को तैयार नहीं है। ऐसी स्थिति में चने के भाव में हल्की तेज़ी आते ही चने की आवक ज़्यादा हो सकती है। इसके अलावा चने का भाव चने की मांग पर निर्भर करता है, यानी कि चने की मांग अगर बढ़ती है तो भाव में तेज़ी बन सकती है। इसके अलावा अगर ऐसा कोई भी कारण नहीं बन रहा है जिससे चने के भाव में ज़्यादा तेज़ी की संभावना बने। किसान भाइयों, अभी भी किसान भाई चने को बेच रहे हैं, कुछ किसान चने का भंडारण कर रहे हैं। ये आपके ऊपर निर्भर करता है कि आप चने का स्टोरेज कर रहे हैं या बेच रहे हैं। लेकिन आंकड़ों के अनुसार तो अभी की स्थिति को देखते हुए तो अभी फ़िलहाल चने के भाव में ज़्यादा तेज़ी की संभावना कम ही बन रही है। आपके अनुसार क्या भाव रहेगा चने का, कमेंट करके ज़रूर बताइए। और कोई भी निर्णय आप अपने स्वयं के विवेक से लें, ये हमारे निजी विचार है। धन्यवाद।